यहां महिलाएं खाद बनाने के लिए अलग प्रकार की खेती करती हैं जिसे अकोड़ा वा केचुआ खेती कहते हैं इस प्रकिरिया में महिलाएं गोबर, कच्रा और गुर के रस का इस्तमाल करती हैं जिसकी मदद से वर्मी कमपोस्ट बेड बनाई जाते हैं वर्मी कमपोस्ट बेड को 45 से 50 दिनों के लिए छोड़ दिया जाता है इस प्रकिरिया के बाद खेत में मौजूद केचुए गोबर और कार्वेनिक अवशेशों को खाद में बदलने का काम करते हैं विशेशकार इस प्रकिरिया के माध्यम का उप्योग घरीलू सबजी उतपादन एवं पेड पौधे के उतपादन के लिए विशेश रूप से किया जाता है देखिए पूरी रिपोर्ट अकोड़ा क्यों होता है यहां पर कचुह की खाद यहां पर बनाई जाती है कच्वे की खाद बनाते हैं यह ओके आप देख सकते यह चाज की खाद है अंपर गोबर से बनाते फिर से इस сы का को कहां इस्तवार करते थे खेती मे गरते ना हम थेजमें डालते है बढ़ी है तो इस खाद को किस-किस में डालते होंगे इसमें बेंगन में डालते हैं और फापडी में डालते हैं तो इस खाद को बनाने के लिए कचवे कच्वे ढलते हैं और गुड़ का पानी तादाध बढर तक वर गशन Laakा घृटे और तिर और दीरर और के तादाध बढ़ती जाते हैं तो है इतने ही खाली रहता है कि फिर और दीरे दीरे बढ़ाते हैं इसमें और कुछ डालते जाते हैं अब यह आपकी खादवन के तयार है इसको कार लेंगे फिर दूसरा डाल देंगे अच्छा और और किस तरह से खाद यहां पर बनाई जाती है तो कच्व कच्व वाली खाद किस तरह से बनाई जाती है यह बढ़ी तो सिचाई का पानी कहां से लाते हैं यहां पर अच्छा बढ़िया और यह उस तरब क्या लगा हुआ है अच्छा तर्बूज लगा है अपना ही है अच्छा दूसलेगा हुआ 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 है